नमस्कार, जितने भी लोग कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं तैयार हो जाइए। मैं प्रतिशत स्टार्ट कर रहा हूं सभी एग्जाम के लिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को पढ़ के अच्छा से समझिए। पहला नंबर प्रश्न, पटसन के भाव में 20% कमी आने पर इसका भाव 800 रुपया प्रति क्विंटल हो गया। इसका प्रारंभिक भाव प्रति क्विंटल क्या था? बहुत ही आसान प्रश्न है, अगर आप एक बार सीख लेंगे, समझ लेंगे तो इस प्रश्न को आप बिना कलम कॉपी यूज किए आंसर बता सकते हैं, लेकिन एक बार सीखना होगा, समझना होगा। तो सबसे पहले आपको मान के चलना होगा, प्रारंभिक मूल्य मान लेते हैं एक्स रुपया प्रति क्विंटल। यहाँ पर समझिएगा कितना, एक्स रुपया प्रति क्विंटल। तो इसमें कमी हुआ है, कितना कमी हुआ है, एक्स में कितना कमी हुआ है, 20%। तो आप डायरेक्ट कैसे निकालेंगे, तो एक्स गुने 20% कमी हुआ है ना, तो आप 80 बटे सौ लिखेंगे डायरेक्ट में, ठीक है। अगर 10% कमी होता तो एक्स का यानी कि एक्स गुने नब्बे बटे सौ, ठीक है। अगर 30% कमी होता तो आप एक्स गुने सत्तर बटे सौ लिखते, ठीक है। अब इसके बराबर में आप लिखेंगे 800, इसी के बराबर 800 है। इसी को आप सॉल्व करिए, x का वैल्यू निकाल दीजिए, आंसर आ गया। तो देखिए सबसे पहले एक जीरो यहाँ से काटेंगे, एक जीरो यहाँ से। अगर आप चाहते हैं काटने के लिए तो यहाँ पर इसको काट दीजिए, आठ एकम आठ, और यहाँ पर आठ एकम आठ और दो जीरो बैठा दीजिए। इधर में x निकाल रहे हैं तो x बराबर क्या होगा, यहाँ पर आप इसको गुना कर दीजिए तिरछा तिरछी, तो दस गुने सौ यानी कि एक हज़ार रुपया आपको आ गया, यानी कि राइट आंसर यहाँ पर देखिए कहाँ पर है, डी ऑप्शन सही है। अब चलते हैं अगला प्रश्न, दूसरा नंबर। इसमें देखिए क्या पूछा है, इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। एक टोकरी में रखे आमों में से 20% खराब हैं, यदि इस टोकरी में खराब आमों की संख्या 35 हो तो कुल कितने आम हैं। देखिए खराब आम की संख्या 35 है और प्रतिशत में भी दिया हुआ है, प्रतिशत में 20% खराब है और संख्या में भी दिया हुआ है, तो आप इसको लिख सकते हैं 20% बराबर, समझिएगा 20% बराबर आप 35 लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये मैं ट्रिक बता रहा हूँ, समझने का प्रयास करिएगा। अब आपको निकालना है 1% में, तो 1% में क्या हो जाएगा, एक एक नियम तो जानते ही हैं, 20 चला जाएगा बटे में। इसके बाद आपसे क्या पूछा है, कुल कितने आम है टोटल, टोटल का मतलब 100%, तो 100% आपको निकाल देना है, क्योंकि यहाँ पर आप 1% में निकाले हैं। अब आप लास्ट में 100% में निकाल दीजिए, तो 100% में कितना हो जाएगा, पैंतीस बटे बीस गुने सौ हो जाएगा। यही कहता है एक एक नियम, ठीक है। इसको फटाफट काटिए, बीस पच्चीस सौ और गुना कर दीजिए, पैंतीस गुने पाँच, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ पाँच पच्चे पच्चीस के पाँच हाथ में दो, पाँच दिया पंद्रह और दो सत्रह, यानी कि एक सौ पचहत्तर आम। टोटल कितने आम है? एक सौ पचहत्तर। कहाँ पर है? तो बी ऑप्शन सही है। अब चलते हैं अगला प्रश्न, तीसरा नंबर। यहां पर समझने का प्रयास करिए, आंसर भी देखिए मिलाते हुए चलिए, आंसर भी लिखा हुआ है, सही है। तीसरा नंबर, इसी तरह का प्रश्न पूछ दिया जाता है और बहुत लोग नहीं बना पाते हैं। एक परीक्षा में 900 लड़कियां तथा 1100 लड़के बैठे, इसमें 60% लड़कियां तथा 50% लड़के उत्तीर्ण हुए। कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, कितना फेल हुए? तो अब यहां पर देखिए टोटल लड़की कितना है 900, इसमें से 60% पास हुआ, तो फेल कितना हुआ 40%। तो 900 का आप 40% निकाल दीजिए। कैसे निकालेंगे? 900 का 40% इस तरीके से निकालेंगे ना, कितना आएगा? दो जीरो काट दिए, नौ चौके छत्तीस, यानी कि 360 लड़की फेल हुआ है। अब लड़का कितना फेल हुआ है? 50% पास हुआ तो 50% फेल हुआ, तो यानी कि आधा पास हुआ लड़का में और आधा फेल हुआ। तो लड़कों की संख्या है 1100, आधा पास हुआ आधा फेल हुआ, इसके मतलब 550 फेल हुआ और 550 पास हुआ, 50% पास हुआ है। ठीक है, क्लियर हो गया है। तो टोटल अब यहां पर देखिए टोटल कितना फेल हुआ, ये दोनों को आप जोड़िए तो कितना हो जाएगा, यहां पर जीरो पाँच और छः, छः पाँच ग्यारह के एक, पाँच और तीन आठ एक नौ, इतना ना टोटल लड़का और लड़की मिला के 910 फेल हुआ है। तो क्या पूछा है, कुल कितने प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए, फेल हुए, तो टोटल कितना फेल हुआ है ये ना। अब इसका प्रतिशत निकाल दीजिए। कैसे निकालेंगे प्रतिशत निकालने के लिए देखिए 910 है ना, बटे में टोटल कर दीजिए, लड़का लड़की मिला के कितना है, लड़की 900 और लड़का 1100, टोटल कितना हुआ 2000। तो बटे में 2000 कर दीजिए, मैंने यहाँ पर 2000 कर दिया और गुने में 100 प्रतिशत निकालने के लिए, ठीक है। तो दो जीरो यहाँ से काट देंगे, एक जीरो यहाँ से काटेंगे, दो से डिवाइड करिए तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस दूना नब्बे, पैंतालीस दूना नब्बे, ऊपर में एक बच गया और बटे में दो, इसको आप कहेंगे साढ़े पैंतालीस। तो साढ़े पैंतालीस कहाँ पर है देखिए, बी ऑप्शन सही है। अगर आप इसको काटेंगे पूरा तो क्या हो जाएगा, एक बटे दो का मतलब पॉइंट फाइव, ठीक है ना। तो साढ़े पैंतालीस प्रतिशत फेल हुआ है लड़का लड़की मिला के, यानी कि टोटल, ठीक है, क्लियर हो चुका होगा। अब चलते हैं चार नंबर में। इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है, एक बार मेहनत करिए, अच्छा करिए। देखिए, एक परीक्षा में अंठावन प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में, सैंतीस प्रतिशत गणित में तथा उन्नीस प्रतिशत दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए। दोनों विषयों में कितने प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए? यहाँ पर क्या बोला है, एक परीक्षा में अंठावन प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में और सैंतीस प्रतिशत गणित में तथा उन्नीस प्रतिशत दोनों विषयों में अनु अनुत्तीर्ण हुए, ठीक है। तब यहाँ पर आप क्या करेंगे ना, समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। अब चलते हैं पांच नंबर में। पांच नंबर में यहाँ पर देखिए वेरी इंटरेस्टिंग प्रश्न है। यदि x का मान y के मान से 25 प्रतिशत कम हो तो y का मान x के मान से अधिक है। अब यहाँ पर समझिए x और y है ना, तो सबसे पहले आप x y लिख लीजिए। क्या बोला है, x का मान y से 25 प्रतिशत कम है, तो सबसे पहले आप y का मान मान लीजिए। मान के चलते हैं कि y का मान 100 है, 100 मान के चलेंगे आसान होगा, 100 है। Y अगर 100 है तो x कितना होगा, y से 25 प्रतिशत कम, यानी कि 75, ठीक है। ये आपको माइंड में कैलकुलेट करना होगा, यानी कि 100 में 25 प्रतिशत कम करेंगे तो कितना होगा। देखिए 100 में आप 25 प्रतिशत कम करेंगे तो मैं डायरेक्ट क्या बोला था, 25 प्रतिशत कम तो क्या करेंगे, पचहत्तर बटे सौ करेंगे। तो आप डायरेक्ट क्या लिखेंगे, 75 लिखेंगे, जो कि मैं लिखा हूं। अब यहां पर क्या बोला लास्ट में देखिए, इधर में क्या बोल रहा है, तो y का मान x के मान से अधिक है। Y का मान कितना अधिक है, y का मान कितना अधिक है, 25 अधिक है ना, तो 25 आप लिख लीजिए। बटे में किसके कंपैरिजन में पूछ रहा है, x के कंपैरिजन में कितना अधिक है, तो बटे में x वाला रखेंगे, ठीक है, और गुने 100 कर देंगे प्रतिशत में लाने के लिए। तो देखिए 25 तिया पचहत्तर और 3 से 100 को काटेंगे तो क्या आएगा, तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, कितना बच गया एक ना, ऊपर में एक नीचे में तीन रहेगा, यानी कि तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन कहाँ पर है, तो देखिए ए ऑप्शन सही है और नीचे भी आंसर में लिखा हुआ है जो कि राइट है। उसी तरीके से देखिए एक प्रश्न और है, इसको समझने का प्रयास करिए, उसी तरह का है। ए और बी आप लिख लीजिए सबसे पहले, एक बार मैं पढ़ के समझा देता हूं। ए की आय बी की आय से 10% अधिक है, बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत कम है? ए की आय बी की आय से 10% अधिक है, ए का अधिक है ना, तो आप बी को मानिए तो आसान होगा। मान लेते हैं कि बी का 100 है तो ए का कितना होगा, यानी कि बीस, दस प्रतिशत अधिक। सौ का, सौ का दस प्रतिशत अधिक करेंगे, यानी कि 100 में 10% बढ़ाएंगे तो कितना होगा, 110। जैसे मैंने पहले क्या बोला था, जैसे 100 में 10% वृद्धि हुआ तो वृद्धि हुआ तो 110 बटे 100 कर देंगे। देखिए तो ये 100 100 कट गया, 110 बच गया ना, तो ये आपको डायरेक्ट समझना होगा। 10% अधिक है किसका, ए का, यानी कि 110 है। तो क्या बोल रहा है, बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, तो बी का कितना कम है, ए से 10 कम है ना, 10 कम है, लेकिन आपको प्रतिशत में बताना है, तो किसके कंपैरिजन में निकालना है, ए के कंपैरिजन में, तो ए का बटे में आपको रखना है, ठीक है, और गुने 100, एक जीरो काट दीजिए, 11 से काटिए तो कितना हो जाएगा, ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह नवा निन्यानवे, ऊपर में एक और नीचे में ग्यारह, तो नौ पूर्णांक एक बटे ग्यारह, नौ पूर्णांक एक बटे ग्यारह, सी ऑप्शन सही है। देखिए कितना आसान है और इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है, आंसर भी मिला लीजिए, सी ऑप्शन सही है। अब यहां पर देखिए वेरी सिंपल, चीनी के भाव में 20% वृद्धि हो जाने पर एक गृहिणी को चीनी की खपत कितने प्रतिशत कम कर देनी चाहिए कि इस मद में खर्च न बढ़े। देखिए बहुत ही आसान है, 20% क्या बोल रहा है, चीनी के भाव में 20% वृद्धि हो जाने पर गृहिणी को चीनी की खपत कितने प्रतिशत कम कर देनी चाहिए कि इस मद में खर्च न बढ़े। तो 20% वृद्धि हुआ है ना, 20 आप लिख लीजिए, बटे में क्या करेंगे, वृद्धि हुआ है तो 100 प्लस 20 कर दीजिए, यानी कि 120 कर दीजिए और गुने 100 कर दीजिए, आंसर बन के तैयार हो चुका है। देखिए सबसे पहले काटेंगे एक जीरो यहाँ से और दो से काटेंगे दो छक बारह, और फिर इसको काटते हैं दो से तो दो तिया छः और ये हो जाएगा पचास, और तीन से काटिए तो कितना हो जाएगा सोलह तिया अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, ऊपर में दो बच गया, नीचे में तीन, देख लीजिए सोलह पूर्णांक दो बटे तीन कहाँ पर है, सी ऑप्शन सही है, कोई डाउट नहीं है, एक बार प्रैक्टिस करिए। अब चलते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर में, इसमें क्या है, जब चीनी के मूल्य में 20% की कमी की जाती है तो एक व्यक्ति को अपने कितने प्रतिशत खपत बढ़ानी होगी कि उसके खर्च पहले जितना ही रहे। यानी कि चीनी जबकि चीनी क्या बोला है, जब चीनी के मूल्य में 20 परसेंट का कमी हो गया, चीनी की मूल्य में कमी आया है तो अब ज़्यादा चीनी लाना होगा क्योंकि उतना ही खर्च करना है, ठीक है। तो जितना कमी हुआ है उसको आप लिख लीजिए, 20 प्रतिशत का कमी हुआ है आप लिख लीजिए, लेकिन कमी हुआ है तो आप बटे में क्या करेंगे, 100 माइनस बीस करेंगे, यानी कि 80 गुने 100 कर दीजिए, 20 चौके 80 कट गया, 4 से काटिए, 25 चौके 100, यानी कि 25 प्रतिशत क्या करना होगा, बढ़ानी होगी, खपत में 25 प्रतिशत बढ़ाना होगा ताकि ज्यों का त्यों रहेगा, ठीक है। तो देखिए आंसर को मैं आ, मिला लेता हूं, डी ऑप्शन सही है। अब चलते हैं अगला प्रश्न 9 नंबर, इसमें क्या पूछा है, किसी परीक्षा में ए और बी को क्रमशः 45 प्रतिशत तथा 55 प्रतिशत अंक प्राप्त हुआ, यदि उनके प्राप्तांकों का अंतर 90 है तो परीक्षा कितने अधिकतम अंकों की हुई, यानी कि पूर्णांक ज्ञात करना है। देखिए अब यहाँ पर समझिएगा, दोनों का प्रतिशत दिया हुआ है और दोनों का प्राप्तांकों का अंतर दिया हुआ है, तब यहाँ पर क्या करेंगे, प्रतिशत में अंतर कितना हो रहा है, 55 और 45 में अंतर कितना है, 10 ना, तो 10 प्रतिशत आप लिखिए, 10 प्रतिशत में अंतर दिया हुआ है 90, ये आपको समझना होगा, ठीक है, 90, 10 प्रतिशत में 90 तो 1 प्रतिशत में कितना होगा, तो 90 बटे दस होगा, ठीक है। और 100 प्रतिशत में आपको निकालना है, यानी कि टोटल पूर्णांक निकालना है, यानी कि 100 प्रतिशत में निकालना है, तो क्या हो जाएगा, नब्बे बटे सौ गुण, नब्बे बटे दस गुने सौ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको काट देते हैं, जीरो जीरो और नौ गुने एक सौ, यानी कि नौ सौ। देखिए नौ सौ कहाँ पर है, डी ऑप्शन सही है। बहुत ही आसान था, लेकिन एक बार प्रैक्टिस करना होगा, सीखना होगा, तभी आप कॉन्फिडेंस के साथ बना पाएंगे। अब चलते हैं आगे, देखते हैं। देखिए यहाँ पर प्रश्न बहुत ही आसान है, एक बार पढ़ के समझिए। ए बी सी के वेतन एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं। बी तथा सी का कुल वेतन छः हजार रुपया है। सी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत अधिक है? बहुत ही आसान है। देखिए अनुपात में दिया हुआ है ना ए और बी और सी का, तो आप पहले इस तरीके से लिखिए शॉर्टकट में, ए जो अनुपात है ना, आप यहाँ पर समझिएगा, ए बी सी अनुपात में दिया हुआ है, ए का एक है तो आप वन एक्स मान लीजिए, बी का टू है तो टू एक्स मान लीजिए, सी का थ्री है तो थ्री एक्स मान लीजिए। अब यहाँ पर समझिएगा, यहाँ पर ये किसका किसका दिया हुआ है, बी तथा सी का कुल वेतन छः हज़ार, बी और सी, यानी कि बी और सी को आप जोड़ेंगे तो छः हज़ार होगा। तो देखिए टू एक्स, आप डायरेक्ट जोड़िए, ये दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, टू एक्स और थ्री एक्स कितना होगा, पाँच एक्स ना, पाँच एक्स हो जाएगा। किसके बराबर, तो बी और सी का वेतन को जोड़ेंगे तो कितना होगा, छः हज़ार होगा। देखिए काटिए, बारह पच्चे साठ और दो जीरो बैठा दीजिए। अब यहाँ पर समझिए, यानी कि x का वैल्यू आ गया बारह हज़ार। कहने का मतलब है कि a का कितना है, x है, यानी कि a का मालूम हो चुका है। अब आप तीनों का निकाल लीजिए, तो a का कितना है, बारह हज़ार ना, बारह हज़ार, समझिएगा यहाँ पर a का बारह हज़ार, तो b का कितना हो जाएगा, b का यहाँ पर टू एक्स है तो बारह दूना चौबीस हो जाएगा ना, बारह दूना चौबीस हज़ार। मैं स्पष्ट लिख लेता हूँ, चौबीस हज़ार। अच्छा चौबीस हज़ार नहीं है, सौ में है, बारह सौ और चौबीस सौ, ठीक है। और सी का कितना हो जाएगा, सी का लिख लीजिए, तो यहाँ पर एक्स के जगह में रख दीजिए बारह सौ, तो कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ बारह तिया छत्तीस दो जीरो। अब क्या पूछा है, सी का वेतन, सी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत अधिक है, तो देख लीजिए आप, सी का वेतन, सी का वेतन ए से कितना अधिक है, तो आप घटा के देख लीजिए कितना आ रहा है। छत्तीस में अगर आप छत्तीस सौ में अगर आप बारह सौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर चार और यहाँ पर दो, चौबीस आ जाएगा ना, चौबीस, यानी ए से सी का वेतन कितना अधिक है, तो चौबीस सौ, तो चौबीस सौ आप लिख लीजिए। इसके बाद बटे में क्या करेंगे, किसके कंपैरिजन में निकालना है, सी का वेतन ए के वेतन से कितने प्रतिशत अधिक है, तो ए का बटे में रख दीजिए कितना, बारह सौ, और गुने में सौ कर दीजिए, तो यहाँ पर मैं सौ कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर सौ है, तो सबसे पहले ये दो जीरो कटेगा, बारह दूना चौबीस ये कट गया, और यहाँ पर सौ है तो कितना हो जाएगा, सौ गुने दो तो दो सौ। देख लीजिए दो सौ राइट आंसर आ गया, दो सौ परसेंट। तो देखते हैं आंसर मिला के दो सौ राइट आंसर है। तो इसी तरीके से सॉल्व करना है, अगर कहीं पर भी थोड़ा भी डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा।